सबी भाई बैनों और दोस्तों नमस्कार तो दोस्तों आज काफी अच्छी अच्छी बाते हम आपके सामने प्रस्तुत करेंगे और कुछ ऐसी बाते हैं जो आपके सहोकी भी जरूत पड़ेगी तो वीडियो को पूरा आखिर तक जरूर ध्यान से सुनना देखना ठीक है अच ममाई वान सो जीव लोग के जीव भूते सनातने हैं मने सश्ठान इंद्रियानी प्रकरति स्थानी कर्शती मिंस कृष्ण भगवान अर्जुन को कहते हैं कि अर्जुन जो भी आपको दिखाई दे रहे न वो सब मेरे यंस हैं और मेरे सत्ता के बगर पत्ता भी नहीं हिल श अर्जुन को भी मैं नहीं मिलता हूं लेकिन जिनका अंतहकन सुध है उनको मैं स्वाभविक रूप से मिल जाता हूं बगवान स्री कृष्ण ने अर्जुन को ये बात बोली तो सर हमें क्यों बता रहे हो बात दोस्तों आपको इसलिए बात बता रहा हूं कि काफी लोगों कि मैं नाम नहीं बोलूँगा मेरे पास धमकी बरे फोन आ रहे हैं कुछ कह रहे हैं कि सर आप सेलेक्टिड परशन के लिए वीडियो बना रहे हो हमारी सुनते नहीं हो हमारे लिए देखते नहीं हो ये वो ये कर देंगे वो कर देंगे मैंने आपको बात बताई थी पहले कि खुस्बू आ नहीं सकती कागच के फूलों से सच्चाई छुप नहीं सकती जूठे उसूलों से दोस्तों देखिए मैं सच्चाई के साथ हूँ समय आपके साथ अपने आप ही आजाएगा अगर आप सच्चाई के साथ हो जी आवो समय आ गया दोस्तों अभी आपको अपडेट कर देता हूँ कि आप सब की मेहनत की वज़े से जो भाई बहन प्रोटेस्ट पे बैठे हैं बूखे पेट बैठे इतनी ठीठूरती सरदी में बैठे ठीक है अपने पैसे खर्श करके वो लोग बैठे ठीक है अपने घर जिदिक बधाई देना चाहूँगा दिल से आप लोगों का मैं भिनंदन करता हूँ जो आप लोग वहां बैठे हो आपको मैं बिलकुल हाद जोड़के धन्यवाद बोलना चाहूँगा कि आप सभी भाई बहनों के लिए एक काम कर रहे हो ठीक है तो दोस्तों अभी इंपो कारिक को यूं लगा लो कि डिस्पोज हो सकता है डिस्कलोज हो जाएगा सिस्टम और अगर डिसमिस नहीं होता है केस तो छोटी हीरिंग और मिल सकती है 90% काम हो जाएगा 5 जनवरी को बाकि अगर कुछ परसेंट बसता है 10% तो जनवरी में ही डेट मिलने के पूरे चांस है 6 फैब का भी कोई चकर नहीं है यह तो थी आपके लिए गुड न्यूस ठीक है दोस्तों फिर से मैं बोल दो 6 फैब के लिए कोई अब चकर नहीं है 5 जनवरी के जो अरली हीरिंग हो यह उसी में आपको लोगों का केस सुलट जाएगा क्योंकि वज़े क्या है आपके केस मे यह रिजल्ट निकाला तो रिजल्ट बिना पर्ची बिना खर्ची के निकाला है तो जोइनिंग भी तो होगी यार पक्की होगी और मैं मैं बोलना चाहूंगा उन मंत्रियों से जिनों इतना डिले किया देखिए दिल में दुख तो रहता है एक बाब बताओ अगर आप नहीं दिलाए जाए तो क्या बित्ते की वही बात इन बच्चों पर हो रखी है यह बच्चे रिजल्ट पास करके आए क्वालिफाई करके टेस्ट केलियर कर दिया लाइबरेरी में राद दिन बैठके इनोंने मेहनत की गरीब बच्चे यह इमानदारी से आपने रिजल्ट निकाला तब ज्वाइनिंग में अगर इतना डिले करोगे तो दुख तो होगा ना तो यह बिलकुल दुखी होके प्रोटेस्ट करने गए थे अदरवाइस किसी को चाओ नहीं था कितने दिनों तक वेट किया इन लोगों ने ठीक है चली दोस्तों अब आप लोगों से जो एडवोकेट जो आप लोगों ने पटवालिया जी को किया बहुत अच्छा काम किया अभी उसका जादू दीरे दीरे अब दीख रहा है बता दूँ आपको मैं वो भी एजी रह चुके हैं और मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों मान लिजिए सामने क्रिकेटर है आपक नहीं करते हैं दोस्तों अपना जो पटवालिया जो एडवोकेट है सिनिर एडवोकेट ये भी ऐसा ही है तीन हीरिंग खाली जा चुकी है तो बिलकुल बहरे बैठे हैं 101 परसंट गजब का रिस्पोंस आने वाला गजब का रिजल्ट आने वाला है और तुम देख लेना आ अब हाज जोड की रिक्वेश्ट कर रहा हूं इन सभी भाई बहनों के लिए वो ये है दोस्तों कि ये बच्चे 29 तारिक को यूं लगा लो 1911 को ठीक है ये बच्चे बैठे थे प्रोटेस्ट पे क्या खर्चा ने लगता ये बता दो कमे टिम जो पैसे आये थे वो पैसे भ कर रहा भाई मैं परेसर नहीं कर रहा हूं आप 50 रुपे 100 रुपे आपकी सर्दा के अनुसार आप पैसे बिल्कुल क्या है डोनेट कर सकते हो ठीक है डोनेट क्या है तो मैं कह रहा हूं आपका अपने काम है उसमें पैसे दे रहे हो ठीक है न भाई रही बात मेरी कई लोग कहने से video बना देता हूं मैं अपनी मर्जे से video कभी नहीं बनाया याद रखना selected भायों की तरफ से बात आती है सरी बोलना ये बोला तब बनाता हूं और आज तक हितियास सक्सी है बच्चों से पूछलो मैंने आज तक किसी video वीडियो बनाने के लिए कोई पैसा नहीं लिया ध्यान रखना है बहुत बड़ी बात बोलने नहीं चाहिए वीडियो पे इसलिए बोल रहा हूं कि काफी लोग फोन करके कुछ उल्टी-शूल्टी बात बोलते जिससे दिल पे हट हट को दुख होता है बाई सच बता रहा हू और तो क्या करो यार प्राइविट आदमी हूँ बाई प्राइविट टीचर हूँ मुझे बताओ बाई मैं पैसे देने के लिए तयार हूँ फिल हाल बच्चों ने बोला सर आपको जादा नहीं करना 2100 रुपे आपको डोनेट करना है बाया मैं 2100 रुपे डोनेट कर रहा ह हूं ठीक है और उन भाई बेनों का उस कमेटी का जो भी अकाउंट नंबर है जो जो भी होते हैं क्या वोलते उसको यार वो सारे सारे आपके डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जाएगा अकाउंट नंबर ठीक है या फिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जाएगा वहां से देख नहीं है लेकिन मेरे पास भेजोगे तो मैं अभी उनके पास भेजूँगा ठीक है मैं पैसे कठे नहीं कर रहा हूं नहीं मैं कमेटे में हूँ तो सिर्फ आप क्यों इतना पेन ले रहे हो बढ़ाई तो थी मैंने आप अच्छे काम करते रहें दोस्तो कौन आपकी प्रसंसा करता है कौन नहीं करता है डोजन्ट मैटर क्योंकि अक्सर लोग सोते रहते हैं लेकिन सूरी फिर भी उगता है दोस्तो हमारा सभाव है अच्छे कारिये करना सच्छाई का साथ देना आज से नहीं मैं सुरू से ही रहा हुं कभी सोचते हूँ कि अभी तुँ काम बने वाला ऐसलिए नाइ ने नाइ नाइ ना तो ने तो मैंने क्या बोलते हुआ आप लोग और स्पार कर दू और मैं इतने डॉनेट कर दू गयाराँ डॉनेट कर दू दसजार कर दू पांशजार कर दू diyor मैंने तो बस भलाई हो जाए अच्छा ही हो जाए सचाई का साथ देने के लिए दिल को दुख होता दोस्तों इतने दिनों से तुम दुखी हो इतने दिनों से आज की बात नहीं जब से तुम लोग बैठे हो ना उससे पहले वीडियो बनाने लगा था मैं सबसे पहला वीडियो सबस नहीं किया, दूसरी बरतियों के लिए मैंने आवाज इतनी ज़्यादा नहीं उठाई, अब उठाने स्टार्ट करेंगे, क्योंकि आप लोगों का बैल्ट बिल्कुल चड़ चुका है, और पक्का काम होने वाला है, ठीक है, बस आप लोगों इस रिक्वेस्ट है, जो छोटा से काम आपको बोला है, छोटी सेवा बोली है, आपका यह अपना काम है दोस्तों, यह मेरा काम नहीं है, 50 रुपे, 100 रुपे, 200 रुपे, रह गया है, और भाई कोर्ट का काम रह गया है, एचसी का कोई काम नहीं है, एचसी की तरफ से सब कुछ किलिए हो चुका है, ठीक है, हाँ दोस्तों, लास्ट में एक पॉइंट याद आ गया, वो यह है कि कुछ लोग अभी धरने पर जो अपने भाई बहन बैठे हैं, प्र आना चाहूंगा दोस्तों, यह बिल्कुल नेगेटिविटी फैला रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है, कुछ लोग ऐसे बोलके गए हैं कि अभी तुमारी बरती का कुछ नहीं होना, रिजल्ट रिवाइज होगा, यह होगा, वो होगा, अरे कुछ नहीं होना, ठीक है, कितने मही एड़ोकेट है, बिल्कुल दबंग सेर आदमी है, वह यह एजी हैं, एजी रह चुके हैं वो, मैं आपको बता देता हूँ, बहुत जबरदस फेस वेलू है, और गजब की यू लगा लो भाया, बैटिंग होने वाले हैं, ठीक है, पांस तरिक को डिसमिस हो जाएगा पाग डलवारा की ओखाओ, अच्छी हेल्थ बनाओ भाई, ठीक ना, और बाकी मैं बहनों को स्पैसली धन्यवाद बोलना चाहूँगा, जितनी कटकराती सर्दी में वहाँ पर बैठी हैं, ठीक है, सारे कारियवारी छोड़के यार, और उन भाईयों को भी मैं धन्यवाद बोलना चाहूँगा, जिन्होंने प्राइविट जोब में लगे वे थे, वो प्राइविट जोब भी छोड़ दी है, ठीक है, और पडोशियों के तन्ने भी उन्होंने सुने हैं, बड़े दुखी हुए हैं वो लोग, मानसिक लोग आलो, डिप्रेशन में गए थे वो बतनी भगवान जरूर सुनता है भाई, अक्र में सत्य के ही जीत होती है, इसलिए सत्य में उजयते बोलते हैं, ठीक है, जूट में उजयते कोई ने बोलता है, सत्य में उजयते बोलते हैं, क्योंकि सत्य के ही जीत होती है, तो लास्ट में दोस्तों बस यही बोलूँगा, जैहिन जैभार्त नमस्कार लगे रहो उठना नहीं है